Hey guys, welcome to my channel Bollywood Crazy News कस्वाटे जिंदिगी के फेम श्वेता तिवारी को लेकर एक चौकाने वाली खबर सामने आ रही है Media Reports की मानने तो श्वेता तिवारी ने अपने पती अभिनव कोली पर घरेलू हिंसा का आरोप लगाया है आपकी जानकारी के लिए बता दे श्वेता तिवारी की पहली शादी तूटने के बाद उन्होंने अभिनव कोली से 2013 में शादी की दी जिसके एक साल के बाद उन दोनों की वीच अन्बन की खबरे सामने आने लगी हाला कि दोनों ने इस मामले पर कोई भी चुपी नहीं तोड़ी वल अब खबरे आ रही है कि श्वेता तिवारी ने अपने पती अभिनव कोली के खिलाफ गरेलू इंसा का केस दर्ज कराया उस रिपोर्ट में श्वेता तिवारी ने बताया कि अभिनव कोली बेताशा शराब पीते हैं और उन्होंने उनकी बेटी पलक तिवारी पर भी हाथ उठाया इसके तैट उन्होंने कम्प्लेन दर्ज करवाई है इतना ही नहीं ये खबर भी सामने आ रही है कि श्वेता की शिकायत के बाद पुलिस ने अभिनव को हिरासत में ले लिया श्वेता तिवारी अभिनव से पहले राजा जौधरी के साथ शादी के बंदन में बंदी थी इसी दोरां श्वेता मेहच 19 साल की थी और साल 2000 में उन्होंने पलक को जन दिया श्वेता और राजा के बीच भी संबन अच्छे नहीं बताए जाने थे और साल 2007 में दोनों का तलाक हो गया 2013 में अभिनव से शादी करने के बाद श्वेता ने अपनी जिंदिगी को नई दिशा देने की बरपूर कोशिश की लगबख 4 साल पहले ही हो दोबारा मा बनी है और उन्होंने रियाश कोली को जर्म दिया खै श्वेता से जूड़ी आ रही लेटेस्ट कबर वाकई काफी चौकाने वाली है देखना होगा कि श्वेता इस मामले में कब अपनी चुपी तोड़ती है